वैशाली के पातेपूर प्रकंशत्र के गोबिनपूर वेला फंचायत के भुसाही गाओं में उत्तर पिहार ग्रामीन बैंग के ग्रहाक सेवा केंद्र द्वारा लाखुर रुपे गवन करने का मामला प्रकास में आया है जिसको लेकर खाता धारको ने ग्रामीन बैंग के ग्रहाक सेवा केंद्र के खिलाप प्रदर्शन किया था सन्चाल के खिलाप नारेवाजी की ग्रहा को ने आरोप लगाया कि केसे सी के लोन लेने के बाद वे लोग कस्टमर सर्विस पॉइंट के माध्यम से लोन का किस्त जमा करते थे लेकिन उन्हें फर्जी डिपोजिट से लिपते दिया जाता था जब उन्होंने साखा से इसका पता लगाया तो पता चला कि उनका पैसा जमा ही नहीं हुआ है जिसके बाद ग्रामीनों ने जम कर हंगामा किया जम करो करो जोज़ी को धिरफ्तार करो भौखाधरी बब करो, संचाल लगो धिरफ्तार करो, ग्रामीन बाद ग्रामीन बैंक किसान को लॉन दिया गया था जो किसान अपना लॉन किस्त में जामा करते गाया उनको रसीद भी दे दिया गया CSP संचालक के द्वारा लेकिन उनके एकाउट में पैसा जामा नहीं हुआ और ग्रामिन बैंक के द्वारा उनपर नोटिस किया रहा है उनके खाता को पर इनपीय किया रहा है उसके खाता में पैसा एकांट में जमा नहीं किया है अगर जांच होगा तो यह एक ठोला का बात है अभी जितना हम लोग खरे हैं पर इतना निकला है 15-20 आदमी का अगर पूरे पंचायत को जांच किया जा तो यह सेंकुरों में मामला निकलेगा यहां पर अभी जो हुआ है 15 आदमी का स्टेटमें निकला है थाना पर फाईयार के लिए कोपी कल दे दिया गया है थाना परबारी क्यों भी तक फाईयार करके यह थाना प्रवारी जाने लेकिन हम लोग थाना प्रवारी को कल ही इसको सुचना दे दिये बैंक में भी दे दिया गया है अब 15 आदमी के स्टेटमेंट निकला है और स्टेटमेंट आज हम लोग निकालेंगे अईजन पूरा पंचायत में मामला है